के भौतिक विज्ञान अभ्यास तीन में आज हम लोग पढ़ेंगे सेलो का संयोजन। सेलो का संयोजन कितने प्रकार का होता है? तो सेलो का जो संयोजन होता है वह तीन प्रकार का होता है। पहला जो है श्रेणी क्रम, दूसरा समांतर क्रम और तीसरा जो है मिश्रित क्रम होता है। तो प्रतिरोध में भी संयोजन पढ़े थे, तो प्रतिरोध में दो प्रकार का संयोजन होता है, पहला जो है श्रेणी क्रम और दूसरा समांतर क्रम। तो इसी प्रकार सेलों में भी संयोजन होता है। तो यहाँ नोट कर लीजिए कि सेलों में संयोजन संयोजन तीन विधि से होता है, तीन विधियों से होता है, विधियों से होता है। पहला का नाम क्या है? तो पहला, दूसरा और तीसरा, यहाँ क्रमशः एक दो करके नोट कर लीजिए। तो सेलों में तीन प्रकार का संयोजन, पहला का नाम है श्रेणी क्रम, श्रेणी क्रम में संयोजन, श्रेणी क्रम में संयोजन। दूसरा जो है समांतर क्रम, समांतर क्रम में संयोजन। और तीसरा का नाम है मिश्रित क्रम, मिश्रित क्रम में संयोजन। तो तीन प्रकार का संयोजन जो है पढ़ना है। तो अब हम लोग पढ़ेंगे श्रेणी क्रम संयोजन क्या है, उसके बाद समांतर क्रम, मिश्रित क्रम। तो अब श्रेणी क्रम में मतलब सेलों का जो है श्रेणी क्रम संयोजन में हमें सूत्र का निगमन करना है। तो पहले सबसे पहले जब श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो पहले यहाँ पे जो है यह सेल है और यहाँ यह भी सेल है और यह भी सेल है। तो किस क्रम में जुड़ा हुआ है? तो श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है। और यह आंतरिक प्रतिरोध है जो बॉक्स में बना हुआ है, ये सब आंतरिक प्रतिरोध ये भी है और ये भी है। तो इसमें तीन जो है आंतरिक प्रतिरोध है। आप चाहे तो और भी आंतरिक प्रतिरोध लगा सकते हैं। तो इसमें जो है आंतरिक प्रतिरोध कितना लगा सकते हैं? तो एन जो है आंतरिक प्रतिरोध लगा सकते हैं। और आर का नाम क्या है? तो आर का नाम जो है बाह्य प्रतिरोध है, मतलब इसमें बाहर जो है जुड़ा हुआ है। और इसमें जो है कुंजी लगा हुआ है जो ऑन और ऑफ करने में काम आता है। तो यहाँ पे लिख लेंगे कि माना जो है यन जो है यन आंतरिक प्रतिरोध किस क्रम में जुड़े हुए हैं? तो श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। तो यहाँ माना को भी लिख लीजिए, माना यन यन आंतरिक प्रतिरोध, माना यन जो है आंतरिक प्रतिरोध किस क्रम में जुड़े हुए हैं, तो आंतरिक प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, जुड़े हैं। इसमें वैद्युत वाहक बल क्या है? इसमें जो है वैद्युत वाहक बल जो है, वैद्युत वाहक बल, वाहक बल क्या है, तो वैद्युत वाहक बल जो है ई है। और यहाँ कामा दे देंगे। बाह्य प्रतिरोध क्या है, तो बाह्य प्रतिरोध जो है आर है। चित्र में दिखाई दे रहा होगा बाह्य प्रतिरोध क्या है, आर है, आर है। तथा तथा इसमें बहने वाली, तथा इसमें बहने वाली धारा, बहने वाली धारा क्या है, बहने वाली धारा जो है आई है। इसमें बहने वाली धारा क्या है, आई है। इसके अंदर जो धारा बह रहा है इसमें क्या है, आई है। तो अब यहाँ पे जब बहने वाली धारा आई है तो इसमें कुल वैद्युत वाहक बल क्या है, इसमें कुल वैद्युत वाहक बल क्या बनेगा, तो यहाँ नोट कर लेंगे कुल वैद्युत वाहक बल, कुल वैद्युत वाहक बल। तो कुल वैद्युत वाहक बल कितना है, तो यहाँ से जब देखेंगे गिनेंगे कितना है, तो जैसे यहाँ पे ई ई ई ई करके कहाँ तक है, यन तक है, इसमें और भी है, आगे और भी जोड़ सकते हैं। कहाँ तक जोड़ सकते हैं, यन पदों तक जोड़ सकते हैं। तो इसलिए कुल जो है वैद्युत वाहक बल क्या होगा, यन और क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। मतलब यन का मतलब इसमें और भी जोड़ा जा सकता है, तो इसलिए लिखेंगे यन ई हो जाएगा। कुल वैद्युत वाहक बल क्या होगा, यन ई हो गया। अब कुल आंतरिक प्रतिरोध कितना है, तो लिखेंगे कुल आंतरिक प्रतिरोध क्या होगा, तो कुल जो है आंतरिक प्रतिरोध, कुल आंतरिक प्रतिरोध बराबर क्या हो जाएगा। अब यहाँ आंतरिक प्रतिरोध चित्र में क्या है, R R R R R कहाँ तक है, यन पदों तक है, इसलिए भी क्या हो जाएगा, यन आर हो जाएगा। आर जो है ये स्मॉल आर है और यह जो स्मॉल आर का नाम क्या है, आंतरिक प्रतिरोध है। तो कुल आंतरिक प्रतिरोध क्या बन गया, एन आर हो गया। अगर इसमें पूछा जाए कुल प्रतिरोध कितना है, तो कुल प्रतिरोध हो जाएगा, कुल प्रतिरोध मतलब आंतरिक प्रतिरोध और प्लस क्या हो जाएगा, बाह्य प्रतिरोध। तो आंतरिक प्रतिरोध तो कितना है, एन आर हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और बाह्य प्रतिरोध आर हो जाएगा। तो एन आर प्लस आर मतलब एन आर का मतलब हो गया आंतरिक प्रतिरोध और आर का मतलब हो गया बाह्य प्रतिरोध। तो कुल प्रतिरोध कितना हो गया, एन आर प्लस आर हो जाएगा। अब यहाँ लिखेंगे सूत्र होता है धारा का, वैद्युत धारा का सूत्र होता है धारा बराबर हो जाएगा, धारा बराबर, और सूत्र आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे, बताया जा चुका है। धारा का सूत्र होता है कुल वैद्युत वाहक बल, कुल वैद्युत वाहक बल, कुल वैद्युत वाहक बल बटा बटा हो जाएगा, और यहाँ लिखेंगे कुल प्रतिरोध हो जाएगा, कुल प्र, प्रतिरोध, प्रति प्रतिरोध, कुल प्रतिरोध, थोड़ा सा इसको सुधार कर लीजिएगा, प्रतिरोध है, कुल प्रतिरोध। तो यहाँ पे कुल वैद्युत वाहक बल बटा क्या है, कुल प्रतिरोध है। तो कुल धारा, इसमें धारा किससे प्रदर्शित करेंगे, तो धारा से आई से प्रदर्शित करेंगे। आई बराबर कुल वैद्युत वाहक बल, इसमें देखेंगे कुल वैद्युत वाहक बल क्या है, एन ई है। तो यहाँ लिखेंगे कुल वैद्युत वाहक बल जो है एन ई है, बटा हो जाएगा। और कुल प्रतिरोध कितना है, तो कुल प्रतिरोध है एन आर प्लस आर हो जाएगा। तो यह जो मान निकल गया किस क्रम में निकला, श्रेणी क्रम में जो है धारा का मान निकल चुका। तो यह जो सूत्र आ गया श्रेणी क्रम में धारा का सूत्र है। तो सूत्र का जो निगमन हुआ है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ लिए होंगे कैसे इसको निगमन किया गया है। यदि आपको समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को एक बार और देखिएगा, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ कुछ विशेष समझेंगे, विशेष क्या शर्त है। तो इसमें जो है धारा का जो सूत्र आया है किस क्रम में आया है, तो श्रेणी क्रम में आया है। अगर यहाँ विशेष पहला समझेंगे, विशेष नंबर वन, अगर यहाँ जो विशेष जो है पहला, जैसे यहाँ पे एन आर का नाम क्या है, तो एन का एन आर का नाम है कुल आंतरिक प्रतिरोध। अगर कुल आंतरिक प्रतिरोध का मान किससे बड़ा हो जाए, तो आर से अगर बड़ा हो जाए, तो कुल आंतरिक प्रतिरोध अगर आर से बड़ा हो जाए तो क्या होता है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं एन आर प्लस जो है आर, ये लगभग के बराबर होगा कितने के, एन आर के बराबर हो जाता है। मतलब एन आर का मान किससे बड़ा होगा, तो एन आर का मान आर से जब बड़ा हो जाएगा तो यहाँ पे क्या होगा, एन आर प्लस आर लगभग कितने के बराबर होगा, एन आर के बराबर हो जाएगा। मतलब ये सूत्र में जो है एन आर प्लस आर को हटा देंगे और उसके स्थान पे क्या लिखेंगे, एन आर को लिखेंगे।
तो अब यहाँ सूत्र में क्या लिखेंगे, आई बराबर हो जाएगा, क्या था, एन ई था, बटा हो जाएगा, और I N R plus R कितने के बराबर हुआ था, तो यह जो है एन आर के बराबर था। तो यह पहला शर्त अभी था विशेष में। अब यहाँ से एन से एन को काट देंगे तो क्या बच गया, आई बराबर बन गया ई बटा आर हो जाएगा। तो यह जो पहला विशेष आप सभी विद्यार्थी याद रखिएगा कि जो है एन आर का मान आर से अगर बड़ा हो जाए तो हमारा धारा का मान क्या होगा, तो आई बराबर ई बटा क्या होगा, आर होगा। अगर हम दूसरा विशेष समझें, विशेष नंबर अगर दो समझें, विशेष दो क्या है, तो विशेष दो में यहाँ नोट कर लेंगे कि अगर आर का मान जो है, आर का मान याद रखेंगे किससे बड़ा रहेगा, तो आर का मान जो है बड़ा अगर हो जाए किससे, आंतरिक प्रतिरोध से, मतलब कुल आंतरिक प्रतिरोध से बराबर, अ, बड़ा हो जाए तो यहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ जो होगा एन आर प्लस जो है आर लगभग बराबर किसका हो जाएगा, आर के बराबर होगा। तो यह विशेष को आपसे विद्यार्थी ध्यान दीजिएगा कौन किसके क्या बराबर हो रहा है। अब यहाँ किसका मान बराबर बड़ा हो गया, तो आर का मान। इसके पहले किसका मान बड़ा था, तो आंतरिक प्रतिरोध का मान बड़ा बड़ा था। अब यहाँ आर जो है बड़ा है तो हमारा विशेष में अब दो में नोट कर लेंगे। तो आई बराबर क्या बनेगा, आई बराबर क्या था, एन ई बटा, और यह जो है एन आर प्लस आर के जगह पे क्या लिख लेंगे, आर के बराबर है, तो यहाँ पे आर को नोट कर लेंगे। तो श्रेणी क्रम में जो है धारा का मान आ चुका है। तो यहाँ श्रेणी क्रम में धारा का मान तीन सूत्र बना, तो तीनों सूत्र को आप सभी विद्यार्थी अच्छे से तैयार कीजिएगा। और दो जो विशेष बताया गया है तो यह दोनों विशेष को तैयार रखेंगे क्योंकि आगे चल के न्यूमेरिकल का प्रयोग किया जाएगा। तो अब हम लोग पढ़ेंगे samantar kram. अब यहाँ नोट कर लेंगे कि samantar kram sanyojan। तो samantar kram sanyojan मतलब यह होता है कि इसमें तीन जो है आपका सेल का वैद्युत वाहक बल जुड़ा हुआ है और तीन जो है आंतरिक प्रतिरोध जुड़ा हुआ है। तो यहाँ तीन नहीं जुड़ा हुआ है, याद रखिएगा यन जुड़ा हुआ है। यन तक मतलब एक दो तीन चार करके आपको यन आंतरिक प्रतिरोध को जोड़ा गया है। और यह जो है एक जो है बाह्य पर, बाह्य जो है प्रतिरोध है और इसका नाम तो आप लोग जानते ही होंगे, इसका नाम क्या है, कुंजी है, जो ऑन ऑफ करने में काम आता है। तो एक चीज़ इसमें आपको ध्यान रखिएगा कि इसमें सेल का वैद्युत वाहक बल जो है तीनों में क्या होगा, तो तीनों का कुल जब मिलाएंगे तो ई होगा, इसमें तीनों का इसमें ई होगा, याद रखना है। और श्रेणी क्रम में क्या हुआ था, कुल जो था एन ई था, और इसमें जो होगा कुल जो है, कुल जो है सेल का वैद्युत वाहक बल इसमें ई होगा, याद रखिएगा, क्योंकि इसमें समान होता है। तीनों में क्या समान है, तो सेल का वैद्युत वाहक बल इसमें समान होता है। तो यहाँ पे जो है नोट कर लेंगे कि माना माना यन माना यन सेलों को, माना यन सेलों को किस क्रम में जोड़ा गया है? सेलों को समांतर क्रम में जोड़ा गया है, समांतर क्रम में जोड़ा गया है, समांतर क्रम में जोड़ा गया है, जोड़ा गया है, गया है। प्रत्येक प्रत्येक का वैद्युत वाहक बल इसमें क्या है? तो प्रत्येक का जो वैद्युत वाहक बल है वह ई है। तो यहाँ नोट कर लेंगे, प्रत्येक प्रत्येक का वैद्युत वाहक बल, प्रत्येक का वैद्युत वाहक बल बल क्या है? तो प्रत्येक का वैद्युत वाहक बल जो इसमें ई है, याद रखिएगा, प्रत्येक का वैद्युत वाहक बल जो है ई है, तथा प्रत्येक का तथा आंतरिक प्रतिरोध नोट कर सकते हैं, आंतरिक प्रतिरोध, तो आंतरिक प्रतिरोध इसमें क्या है? तो आंतरिक प्रतिरोध जो है आर है, आंतरिक प्रतिरोध आर स्मॉल आर, तथा बाह्य प्रतिरोध, बाह्य, बाह्य मतलब बाहर, बाह्य प्रतिरोध क्या है? तो बाह्य प्रतिरोध जो है इसमें आर है, कैपिटल आर है, आर है। तो यहाँ कामा दे देंगे, या इसमें लिख भी सकते हैं, इसमें बहने वाली जो धारा जो है क्या है, आई है। तो अब यहाँ पे जो होगा कुल विद्युत वाहक बल इसमें क्या है, तो यहाँ लिखेंगे कुल विद्युत वाहक बल, कुल विद्युत वाहक बल। तो कुल विद्युत वाहक बल इसमें क्या होगा, तो याद रखिएगा ये कौन से क्रम है, समांतर क्रम है। तो कुल इसमें विद्युत वाहक बल जो है समांतर क्रम में जो है ई होगा, यहाँ लिख लेंगे ई, समझ में आ गया होगा। इसमें एन ई नहीं लिखना है, श्रेणी क्रम में एन ई और समांतर क्रम में सिर्फ क्या लिखना है, ई लिखना है, क्योंकि इसमें जो है समान होता है, बराबर होता है, तीनों में जो है समान है। तो अब तीनों में नहीं कहेंगे, इसमें एन पदों तक कहेंगे, तो इसमें समान, इसलिए इसमें किसका प्रयोग करेंगे, ई का प्रयोग करेंगे। और यह जो श्रेणी क्रम में नहीं जोड़ा गया है, याद रखेंगे समांतर क्रम में। तो समांतर क्रम का जो तुल्य प्रतिरोध का सूत्र का निगमन बताया गया है, एक बट्टा क्या होता है, आर बराबर एक बट्टा आर वन प्लस एक बट्टा are two plus एक बट्टा आर थ्री, ऐसे होता है। तो यह समांतर क्रम में जोड़ा गया है, तो यहाँ पे लिखेंगे अब कुल आंतरिक प्रतिरोध, कुल आंतरिक प्रतिरोध इसमें क्या है, तो कुल जो है आंतरिक प्रतिरोध किससे प्रदर्शित करेंगे, प्रतिरोध को कुल आंतरिक प्रतिरोध इसको प्रदर्शित करेंगे एक बटा जो है एक बटा आर डैश कर लेंगे, बराबर क्या बनेगा, एक बटा आर प्लस एक बटा आर प्लस एक बटा आर प्लस डॉट डॉट करके क्या लिखेंगे, एक बटा आर. यहाँ क्या कितने पदों तक, यन पदों तक यहाँ लिख सकते हैं, और डॉट डॉट करके लास्ट में लिखिएगा यन पदों तक, मतलब इसमें कि कहाँ तक है, तो यन पदों तक है। तो यहाँ नोट कर लेंगे एक बट्टा, जैसे यहाँ एक बटा आर डैश या बटा में क्यों हो गया, क्योंकि समांतर क्रम में सूत्र होता है एक बटा आर वन, एक बटा are to, एक बटा आर थ्री, डॉट डॉट एक बटा आर फोर, ऐसे डॉट आर एक, एक बटा आर फाइव ऐसे होता है, लेकिन तो यन पदों तक है। तो अब यहाँ क्या बन जाएगा, एक बटा आर डैश हो जाएगा। अब एक बटा आर, एक बटा आर, एक बटा आर कहाँ तक है, तो यन पदों तक है, इसलिए यन बटा क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। तो समझ में आ रहा होगा आप लोग को। अब यहाँ जो है गुणा कर लेंगे, आर डैश का गुणा एन में करेंगे और आर का गुणा वन में कर लेंगे। तो अब यहाँ जो है गुणा करने पर क्या आ जाएगा, तो यहाँ नोट कर लेंगे आर डैश एन बराबर क्या होगा, आर हो जाएगा। तो आर डैश बराबर क्या होगा, तो आर बटा एन हो जाएगा। मतलब आर डैश का मान इसमें निकल चुका। आर डैश का नाम क्या था, तुल्य प्रतिरोध, मतलब तुल्य जो है आंतरिक प्रतिरोध का मान निकल गया। अब जो है टोटल प्रतिरोध क्या होगा, तो यहाँ लिखेंगे कुल प्रतिरोध। कुल प्रतिरोध में अब इसमें बाह्य प्रतिरोध भी आ जाएगा। तो कुल प्रतिरोध का मान कितना हो जाएगा इसमें, तो यहाँ लिख सकते हैं आर डैश प्लस आर. यह जो मान निकला है यह आंतरिक प्रतिरोध है और यह जो है बाह्य प्रतिरोध हो जाएगा। तो यहाँ आर डैश का मान कितना निकला है, आर बटा एन प्लस क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। तो यह हो गया कुल प्रतिरोध। अब यहाँ कुल जब प्रतिरोध निकल जाएगा तो यहाँ धारा का सूत्र लिखेंगे। तो धारा का सूत्र क्या बताया गया है, धारा का सूत्र होता है कुल वैद्युत वाहक बल, कुल वैद्युत वाहक बल, कुल वैद्युत वाहक बल बटा क्या होता है, कुल प्रतिरोध। यह सूत्र आप लोग को याद भी हो गया होगा, कुल प्रतिरोध। अब इसमें जो है मान को क्या करेंगे, रख लेंगे। तो ये अब यहाँ कुल वैद्युत वाहक बल का मान कितना आया था, तो कुल वैद्युत वाहक बल का मान आया था ई आया था, ई था। और यहाँ कुल जो है प्रतिरोध का मान कितना आया है, तो कुल प्रतिरोध का मान आया है आर बटा एन प्लस क्या है, आर है। और यहाँ क्या लिखेंगे, आई।
तो आई बराबर जो है मान निकल गया। तो ये किस क्रम में आया है, तो समांतर क्रम में धारा का मान निकल गया। तो आप सभी विद्यार्थी समझ लिए हो का मिश्रित संयोजन। अब मिश्रित संयोजन का अर्थ क्या है, मतलब इसके पिछले भाग में हम लोग पढ़े थे श्रेणी क्रम और समांतर क्रम, दोनों क्रम को अगर मिला दिया जाए तो वह कौन सा क्रम बन जाएगा, तो मिश्रित क्रम हो जाएगा। तो मतलब सेल का जो संयोजन होगा जिसमें श्रेणी क्रम भी रहेगा और समांतर क्रम भी रहेगा, दोनों क्रम जुड़े हों उसी को मिश्रित संयोजन कहा जाता है। तो पहले आप सभी विद्यार्थी इस परिभाषा को पहले नोट कर लीजिए कि ऐसा संयोजन जिसमें श्रेणी क्रम तथा समांतर क्रम जुड़े हों उसे सेलों का मिश्रित संयोजन कहते हैं। तो अब यहाँ पे जो है चित्र को ध्यान से देखेंगे कि इसमें श्रेणी क्रम भी है और समांतर क्रम है। आप इधर सीधा लाइन देखेंगे, सीधा लाइन तो ये श्रेणी क्रम है, ये भी श्रेणी क्रम है और श्रेणी क्रम, और ऐसे देखेंगे तो क्या है, समांतर क्रम है। तो यहाँ पे श्रेणी क्रम और समांतर क्रम दो आपको दिया गया है। तो यहाँ श्रेणी क्रम समांतर क्रम कैसे है, इसके पिछले वीडियो में भी बताया गया था कि श्रेणी क्रम और समांतर क्रम यदि आप नहीं देखें तो उस भाग को जरूर देखिए, जिससे आपको मिश्रित संयोजन अच्छे से भी क्या हो जाए, समझ में आ जाए। तो अब यहाँ पे इसका निगमन किया जाएगा, तो एक एक लाइन को निगमन को समझिएगा। तो अब यहाँ जो चित्र में आप देखे होंगे तीन जो है आर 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 जो है तीन नहीं है, यहाँ से सीधा लाइन देखेंगे तो यन मान लेंगे, यन जो है आंतरिक प्रतिरोध किस क्रम में है, श्रेणी क्रम में है, और यम, इसको यम इधर से लाइन से यम पढ़िएगा और इधर लाइन से जो है यन, थोड़ा सा ध्यान देना है। इधर से क्या कहेंगे यन और इधर से क्या कहेंगे यम, मतलब जो श्रेणी क्रम है उसको यन से और जो समांतर क्रम है उसे यम से ध्यान देना है। यम पंक्ति जुड़े हुए हैं और यह जो है यन पंक्ति जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पहले माना लिखना है और माना को आप सभी विद्यार्थी नोट करते चलिएगा एक एक लाइन। तो यहाँ नोट करेंगे कि माना, माना यन सेल, तो माना यन सेलों को प्रत्येक पंक्ति में जोड़कर, मतलब जो सेल को जो है किसमें, यम पंक्ति में, यन पंक्ति में जोड़कर इस प्रकार यम पंक्तियां समांतर क्रम में बनाई गई। मतलब जो श्रेणी क्रम जो है सेलों को जोड़ा गया है उसको यन मानेंगे और जो समांतर क्रम में जोड़ा गया है उसको क्या मानेंगे, यम पंक्तियां मानी जाएगी। प्रत्येक सेल का विद्युत वाहक बल क्या है, ई है, तथा आंतरिक प्रतिरोध आर एवं बाह्य प्रतिरोध क्या है, आर। मतलब यहाँ आंतरिक प्रतिरोध को किससे प्रदर्शित करेंगे, तो स्मॉल आर से, और बाह्य प्रतिरोध को किससे प्रदर्शित करेंगे, तो कैपिटल आर से प्रदर्शित करते हैं। तो अब यहाँ पे लिखेंगे कुल विद्युत वाहक बल इसमें क्या होगा, तो यहाँ नोट कर लेंगे, पहला लाइन में लिखेंगे कुल विद्युत वाहक बल, कुल विद्युत वाहक बल।
तो कुल विद्युत वाहक बल इसमें क्या है, तो कुल विद्युत वाहक बल जो हैं कितने हैं, तो कुल विद्युत वाहक बल हो जाएंगे बराबर एन ई। अब एन क्यों है, क्योंकि जो है एन जो है पंक्तियां जो है श्रेणी क्रम में था, तो इसलिए लिखेंगे यहाँ पर एन ई हो जाएगा। और एक पंक्ति में प्रतिरोध क्या होगा, तो यहाँ लिख लेंगे एक पंक्ति में, एक पंक्ति में प्रतिरोध। अब एक पंक्ति में आंतरिक प्रतिरोध लिख सकते हैं, एक पंक्ति में आंतरिक प्रतिरोध। तो एक पंक्ति में अगर देखेंगे आंतरिक प्रतिरोध कितना है, तो एक पंक्ति में आंतरिक प्रतिरोध अब चित्र से समझेंगे। जैसे यहाँ पे जो है सेलो का यहाँ एक जो पंक्ति देख रहे हैं, इसमें सेलो का ई ई ई ई करके ऐसे है, तो एन ई हो जाएगा। अभी क्या होगा, आर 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 किस क्रम कहाँ तक है, एन तक है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, ये भी एन आर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एन आर, एन आर हो गया। एन ई क्यों हुआ है, क्योंकि यह जो श्रेणी क्रम में जोड़ा गया था तो एन ई हुआ, और ये भी श्रेणी क्रम में जोड़ा गया था तो एन आर हो जाएगा। अब जो है अब ऐसे चलेंगे, पहले तो ऐसे चले हैं हम लोग, ऐसे से चले हैं, अब हम लोग ऐसे चलेंगे तो हमारा जो ऐसे जब क्रम चलेंगे तो कौन सा क्रम होगा, यह ऐसे जब क्रम होगा तो समांतर क्रम होगा। अब एक जो है एक पंक्ति में जो है एक पंक्ति में प्रतिरोध कितना है, तो एन आर है, तो ऐसे द्वितीय पंक्ति में, तृतीय पंक्ति में, चतुर्थ पंक्ति में, ऐसे कहाँ तक, यम पंक्ति में। यहाँ टोटल यहाँ से यहाँ तक यम पंक्ति हैं और इधर जो है यन पंक्ति हैं। तो नीचे की तरफ हम लोग जब जाएंगे ऐसे जाएंगे तो इसमें पंक्तियाँ कितनी हैं, तो यम हैं। तो अब यहाँ पे टोटल हमारा पहला लाइन में कितने हमारे प्रतिरोध हैं, आंतरिक प्रतिरोध, तो एन आर हैं। और इसी प्रकार द्वितीय में भी क्या है, एन आर है, तृतीय में क्या है, एन आर है, चौथे में क्या, एन आर है। तो ऐसे लास्ट में जो है यम पंक्ति हैं तो क्या बनेंगे, तो लास्ट के लिए बनाएंगे। अब अब यहाँ नोट कर लेंगे कुल आंतरिक प्रतिरोध, कुल अब आंतरिक प्रतिरोध क्या होगा, तो अब कुल जो है आंतरिक प्रतिरोध कितना हो जाएगा, तो पहले लाइन में हमारे पहली पंक्ति में क्या था, तो यहाँ लिख सकते हैं कुल आंतरिक एक बटा आर डैश कर लेंगे बराबर, यहाँ क्या होगा एक बटा, यहाँ क्या नोट करेंगे तो एन क्या है आर है प्लस एक बटा एन आर प्लस एक बटा N R plus dot dot करके कितनी पंक्ति हैं, यम पंक्ति हैं। और ये क्यों बटा में लिखा जा रहा है अब, तो क्योंकि यह जो है समांतर क्रम है, और समांतर क्रम का सूत्र क्या होता है, तो एक बटा आर बराबर एक बटा आर वन प्लस एक बटा are to, एक बटा आर थ्री, एक बटा आर फोर है। तो यह एक बटा आर वन के जगह पे, एक बटा are to की जगह पे, एक बटा आर थ्री की जगह पे, ऐसे कहाँ तक है, यम पंक्तियाँ हैं। तो अब अगला लाइन क्या बनेगा, तो अगला लाइन बनेगा एक बटा आर डैश बराबर हो जाएगा, तो एक बटा जो एन आर, एक बटा एन आर, एक बटा एन आर कहाँ तक है, यम तक है, तो यहाँ लिख सकते हैं यम बटा क्या हो जाएगा, एन आर हो जाएगा। अब इसमें जो है गुणा कर लेंगे, ऐसे इसमें गुणा किया जाएगा, तो गुणा जब करेंगे तो आर डैश यम का गुणा जब इसमें होगा तो क्या बनेगा, आर डैश आर डैश, अब यह हो जाएगा यम बराबर एन आर का गुणा करेंगे तो क्या होगा, एन आर हो जाएगा। तो अब यहाँ जो है आर डैश बराबर क्या होगा, तो आर डैश बराबर हो जाएगा एन आर बटा क्या होगा, यम हो जाएगा। तो यह जो निकला मान है यह कुल आंतरिक प्रतिरोध का मान निकला है। तो अब जो है यहाँ लिखेंगे कुल प्रतिरोध क्या होगा, यह जो निकला है यह कुल आंतरिक प्रतिरोध का मान निकला है और किस क्रम में निकला है, तो समांतर क्रम में निकला है। तो अब यहाँ लिख लेंगे कुल प्रतिरोध। तो कुल प्रतिरोध कितना हो जाएगा, तो कुल प्रतिरोध बराबर होगा, अब दो इसमें प्रतिरोध को जोड़ेंगे, जो आंतरिक प्रतिरोध निकला था आर डैश प्लस और जो है बाह्य प्रतिरोध, ये दोनों को क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे। तो आर डैश का मान क्या है, तो एन आर बटा क्या है, एन आर बटा क्या था, यम है, और प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पर, आर हो जाएगा। तो यह कुल प्रतिरोध का मान निकल चुका। और जब कुल प्रतिरोध निकल गया है और कुल वैद्युत वाहक बल भी निकल गया है, तो अब लास्ट में क्या निकालेंगे, कुल धारा। क्या निकालेंगे, कुल धारा। तो कुल धारा का सूत्र क्या होता है, तो कुल धारा का सूत्र होता है कुल जो है यहाँ पे लिख लेंगे कुल वैद्युत वाहक बल, कुल वैद्युत वाहक बल, कुल वैद्युत वाहक बल बटा कुल क्या होगा, प्रतिरोध, कुल प्रतिरोध हो जाएगा। तो अब यहाँ पे जो है मान को रख लेंगे, कुल विद्युत वाहक बल बटा कुल क्या है, प्रतिरोध। तो धारा को किससे प्रदर्शित करते हैं, तो आई से, बराबर कुल वैद्युत वाहक बल। कुल वैद्युत वाहक बल इसमें क्या था, तो कुल वैद्युत वाहक बल जो इसमें था एन ई था, बटा कुल प्रतिरोध क्या है, तो कुल प्रतिरोध इसमें क्या आया था, एन आर बटा यम प्लस क्या था, आर आया था। तो यह जो मान निकला है यह कुल वैद्युत वाहक बल हो गया और यह जो मान निकला है कुल प्रतिरोध हो गया। तो समझ में आ गया होगा धारा का जो है मान किस क्रम में निकाल दिए हैं, तो धारा का मान जो है मिश्रित क्रम में निकल गया। अब इसमें थोड़ा सा और भी आगे बढ़ेंगे। अब यम का गुणा जो है आर में होगा, यम का गुणा हो जाएगा, गुणा करके जो यम नीचे रहेगा वो सबसे ऊपर इसको क्या करेंगे, भेजेंगे। तो अब इसके आगे हम लोग समझेंगे। तो अब यहाँ अगला लाइन बन जाएगा आई बराबर होगा क्या था, एन ई था बटे में बटा और क्या था, एन आर था प्लस था, यम में जब आर का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, यम आर हो जाएगा, पूरे का बटा क्या बनेगा, यम बनेगा। तो यम का जो गुणा जो हुआ है किस में हुआ है, आर में हुआ है। अब जो है यम को कहाँ भेज देंगे, सबसे ऊपर भेज देंगे। तो जब सबसे ऊपर चला जाएगा तो आई बराबर क्या बन जाएगा, तो आई बराबर होगा यम एन ई बटा N R plus M R.
यह जो मान निकला है किस क्रम में निकला है, तो मिश्रित क्रम संयोजन में धारा का मान निकला है। तो आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे निगमन। आप यदि आपको समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को एक बार और देखिएगा, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो अब हम लोग पढ़ेंगे किरचॉफ का नियम। किरचॉफ का नियम क्या है? तो किरचॉफ ने दो नियम दिए थे। एक पहला नियम जो दिए थे आवेश संरक्षण का नियम था और दूसरा जो नियम था ऊर्जा संरक्षण का नियम था। तो किस सन में खोज किए थे किरचॉफ का नियम? तो 1842 ईस्वी में इन्होंने दो नियम दिए थे। तो आप सभी विद्यार्थी से नोट करते चलिए। किरचॉफ, किरचॉफ ने सन 1842 ईस्वी में, 1842 ईस्वी में दो नियम दिए थे। कितने नियम दिए थे? दो नियम, दो नियम दिए दिए जिनकी सहायता से, जिनकी सहायता से, जिनकी सहायता से हम, जिनकी सहायता से हम किसी भी, हम किसी भी, किसी भी जटिल परिपथ, किसी भी जटिल परिपथ, जटिल परिपथ के विभिन्न चालकों, विभिन्न चालकों, विभिन्न चालकों के बीच, के बीच, बीच धारा, धारा वितरण ज्ञात करना, धारा वितरण ज्ञात कर सकते हैं, धारा वितरण ज्ञात कर सकते हैं, कर सकते हैं। कितना आसान है। किरचॉफ ने सन 1842 ईस्वी में दो नियम दिए। कितने नियम दिए? दो नियम दिए, जिनकी सहायता से हम किसी भी जटिल परिपथ के विभिन्न चालकों के बीच धारा वितरण ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ जटिल शब्द क्या गया? जैसे एक सरल परिपथ होता है जो ओम के नियम से धारा की गणना किया जा सकता है, और एक जटिल परिपथ होता है जो किरचॉफ के नियम के सहायता से धारा का मान ज्ञात किया। यहाँ धारा वितरण का मतलब धारा की गणना किया जा सकता है, लेकिन ये जटिल परिपथ की सहायता से धारा का मान ज्ञात करेंगे। अगर सरल परिपथ।